दुनिया में भारत को आध्यात्म और साधना का केंद्र माना जाता है। यहाँ पर कई प्राचीन मंदिर हैं जिनका विशेष महत्व है। इन मंदिरों में माँ दुर्गा के कई बेहद चमत्कारिक और रहस्यमयी मंदिर हैं। देवी देवताओं में आस्था रखने वाले लोग इसे भगवान की कृपा मानते हैं, तो वहीं अन्य लोगों के लिए यह आश्चर्य का विषय है। आज हम आपको नवरात्र के मौके पर माँ भगवती के कुछ रहस्यमयी मंदिरों के बारे में बताने जा रहे हैं। कामाख्या देवी मंदिर। यह चमत्कारिक मंदिर असम की राजधानी के नीलाचल पहाड़ी पर मौजूद है। देवी के इक्यावन शक्तिपीठों में शामिल यह मंदिर शक्ति साधना का केंद्र माना जाता है। इस मंदिर को तांत्रिक अनुष्ठानों के लिए भी जाना जाता है। कामाख्या देवी मंदिर में हर किसी की मनोकामना पूर्ण होती है। इस मंदिर को तीन भागों में बांटा गया है। इसके पहले हिस्से में हर किसी को जाने की इजाजत नहीं है, जबकि दूसरे हिस्से में माता के दर्शन होते हैं। यहाँ पर एक पत्थर से हमेशा पानी निकलता रहता है। बताया जाता है कि इस पत्थर से महीने में एक बार खून की धारा भी बहती है। यह क्यों और कैसे होता है, इस बात का पता आज तक वैज्ञानिक भी नहीं लगा पाए हैं। हर साल मानसून के दौरान इस मंदिर को तीन दिनों के लिए बंद कर दिया जाता है। ऐसा देवी के मासिक धर्म के दौरान किया जाता है और बताया जाता है कि गर्भगृह से बहने वाला झरना उन तीन दिनों में लाल हो जाता है। ज्वाला देवी मंदिर। हिमाचल प्रदेश की कालीधार पहाड़ी के बीच माता ज्वाला देवी का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। हिंदू मान्यताओं के मुताबिक यहाँ पर माता सती की जीभ गिरी थी। माता सती के जीभ के प्रतीक के तौर पर ज्वालामुखी मंदिर में धरती से ज्वाला निकलती है। यह ज्वाला नौ रंगों की होती है। यहाँ पर नौ रंगों की निकलने वाली ज्वालाओं को देवी शक्ति का नौ रूप माना जाता है। यह ज्वाला महाकाली, अन्नपूर्णा, चंडी, हिंगलाज, विंध्यवासिनी, महालक्ष्मी, सरस्वती, अंबिका और अंजी देवी की रूप है। मंदिर में निकलने वाली ज्वालाएं कहाँ से निकलती है और इनका रंग कैसे बदलता है, आज तक इस बात की कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं हो पाई है। मंदिर में जल रही ज्वाला को मुस्लिम शासकों ने कई बार बुझाने का प्रयत्न किया, लेकिन उनको सफलता नहीं मिली। वैज्ञानिक भी यह पता नहीं लगा पाए कि यह ज्वाला कहाँ से निकलती है। मंदिर में स्थित ज्वाला को मुगल शासनकाल में अकबर ने भी बुझाने की कोशिश की थी, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। इसके बाद देवी माँ को स्वयं 50 किलो का छत्र उन्होंने चढ़ाया, लेकिन माता ने उस छत्र को स्वीकार नहीं किया और वह गिर गया। यह छत्र अभी भी मंदिर परिसर में मौजूद। मंगला गौरी मंदिर।
गया शहर से कुछ दूरी पर स्थित भस्मकुट पर्वत पर शक्तिपीठ मां मंगला गौरी मंदिर स्थित है। धार्मिक मान्यता है कि मां सती का वक्षस्थल यहाँ पर गिरा था। यह शक्तिपीठ पालनहार पीठ या फिर पालन पीठ नाम से भी प्रसिद्ध है। यह शक्तिपीठ असम के मां कामाख्या देवी शक्तिपीठ के समान माना जाता है। मान्यताओं के मुताबिक गया में सती का स्तन मंडल भस्मकूट पर्वत पर गिरा था और दो पत्थर बन गए थे। प्रस्तरमयी स्तन मंडल में मां मंगला गौरी हमेशा निवास करती हैं। मान्यता है कि जो लोग शिला का स्पर्श करते हैं वो अमृतत्व को प्राप्त करते हैं और ब्रह्मलोक में निवास करते हैं। इस शक्तिपीठ की खास बात यह है कि मनुष्य जीवित रहते ही अपना श्राद्ध कर्म यहाँ संपादित कर सकता है। त्रिपुरा सुंदरी मंदिर भारत के प्रसिद्ध मंदिरों में त्रिपुरा सुंदरी मंदिर शामिल है। हिंदू धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक त्रिपुरा सुंदरी मंदिर मां दुर्गा के इक्यावन शक्तिपीठों में शामिल है। इस मंदिर में मां काली के सोरोशी रूप की पूजा होती है। इस मंदिर का स्वरूप कछुआ के आकार का नजर आता है, इसलिए इसे कुर्मा पीठ कहा जाता है। यह मंदिर भी रहस्यमयी और चमत्कारिक है। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरह की रोचक जानकारियों के लिए हमारे चैनल डीट हब को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही फेसबुक पेज को भी लाइक करें। धन्यवाद।